Hello guys, this is Navneet Mahant. आज हम डिस्कस करने वाले हैं ORDER ODONATA तथा ORDER THYSANOPTERA के बारे में। हम पहले बात करते हैं ORDER ODONATA की। ORDER ODONATA के अंतर्गत आने वाले कीट हैं ड्रैगन फ्लाइज तथा damsel flies. Guys, Odonata Greek भाषा के शब्द ओडोंटो से बना है, जिसका अर्थ है टूथ अर्थात दांत। इस ऑर्डर के सदस्यों का जो मैंडिबल होता है बहुत ही कठोर दांत के समान होता है। इनका सिर अधोन्मुखी प्रकार का होता है तथा इनमें बहुत ही छोटा सूखाकार एंटीनी पाया जाता है। इनमें संयुक्त नेत्र काफ़ी बड़े तथा पूर्ण विकसित होते हैं। पंख झिल्लीदार तथा मुकांग काटने एवं चबाने वाले होते हैं। ये परभक्षी किस्म के कीट होते हैं जो अन्य छोटे कीटों का शिकार कर उनका भक्षण करते हैं। गाइस, ORDER ODONATA के एडल्ट जो होते हैं बहुत ही तेज फ्लायर होते हैं तथा ये लाभदायक कीट की श्रेणी में आते हैं, क्योंकि ये अन्य छोटे कीट जैसे मच्छर इत्यादि का शिकार कर उनका भक्षण करते हैं। इनका जो पैर होता है ये केज मेकिंग टाइप होता है। ये कीट प्रायः स्वच्छ जल में एकल अंडे देते हैं। इनका इमेच्योर स्टेज जलीय होता है, जिस कारण इनमें गिल्स पाए जाते हैं। गाइस, अगर हम इनके फीडिंग हैबिट के बारे में बात करें तो ये कीट अन्य छोटे कीट जैसे कि मच्छर, मक्खी इत्यादि का शिकार कर उनका भक्षण करते हैं। ये उड़ते हुए अपने शिकार को पकड़ने में सक्षम होते हैं। ये कीट लगभग साठ मील प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ सकते हैं। गाइस, ORDER ODONATA को दो सब ऑर्डर में विभाजित किया गया है, जाइगोप्टेरा तथा एंसियोप्टेरा। जाइगोप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कीट हैं डैमसल फ्लाइज तथा एंसियोप्टेरा के अंतर्गत आने वाले कीट हैं ड्रैगन फ्लाइज। गाइस, अगर हम इनके जीवन चक्र, इनके लाइफ साइकिल की बात करें तो इनमें इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस पाया जाता है। इनका जो निम्फल स्टेज होता है लगभग दस महीने का होता है। इसके निम्फ को हम नाइड्स कहते हैं तथा ये साल भर में केवल एक ही जनरेशन पूरा कर पाते हैं। गाइस, अब हम बात करते हैं ORDER THYSANOPTERA की। ORDER THYSANOPTERA के अंतर्गत आने वाले कीट हैं थ्रिप्स। थाइसनोप्टेरा ग्रीक भाषा के शब्द थाइसनोस से बना है, जिसका अर्थ होता है फ्रिंग्ड अर्थात झाड़ीनुमा। इनका शरीर बेलनाकार होता है। इनका भी सिर जो है वो अधोन्मुखी प्रकार का होता है। एंटीनी, इनका एंटीनी मुक्ताकार छः से दस सेगमेंटेड तक हो सकता है तथा इनमें पूर्ण विकसित संयुक्त नेत्र पाए जाते हैं। इनके पंख जो हैं इनके पंख में रोम के समान झाड़ीनुमा संरचना होती है। कुछ स्पीसीज के पंख आ, कुछ स्पीसीज में पंख ही नहीं होते, अर्थात कुछ स्पीसीज जो होते हैं वे पंखहीन होते हैं। इनके अंतिम उदरखंड में ट्यूब के समान अंडरोपक पाया जाता है, जिसे ओविपोजिटर कहते हैं। गाइस, ORDER THYSANOPTERA के अंतर्गत आने वाले कीटों के मुखांग खुरचने एवं चूसने वाले होते हैं। इनके मुखांग एसिमेट्रिकल होते हैं क्योंकि इनके राइट मैंडिबल्स या तो बहुत ही छोटे होते हैं अथवा नहीं होते, तथा इनका लेफ्ट मैंडिबल सकरा और काफ़ी बड़ा होता है, जो कि पौधों के सॉफ्ट टिश्यू को खुरचने के काम आता है। गाइस, इनमें तीन जोड़ी चलने वाले पैर पाए जाते हैं तथा इनमें आ, इनका टार्साई एक से दो सेगमेंटेड तक हो सकता है। अगर हम इनके लाइफ साइकिल के बारे में बात करें तो इनमें भी इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस पाया जाता है, परंतु कभी-कभी इनमें निम्फ के बाद में प्यूपेशन भी हो जाता है। इनका जो एक स्टेज होता है लगभग तीन से चार दिन का होता है तथा फर्स्ट इंस्टार जो निम्फ होते हैं वो फर्स्ट इंस्टार जो पीरियड होता है ये एक से दो दिन का होता है। सेकंड इंस्टार निम्फ दो से चार दिन का होता है। इसके बाद मोल्टिंग करते हैं और फिर ये प्यूपेशन में चले जाते हैं। इनका जो एडल्ट स्टेज होता है लगभग तीस से पैंतालीस दिन का होता है। इनका पूरा पूरा जीवन चक्र लगभग पैंतालीस से साठ दिन का होता है। आज के लिए गाइस बस इतना ही। Thank you.